बच्चों, अभी हाल ही में इंडियन एक्सप्रेस ने एक बहुत अच्छा मुद्दा उठाया हुआ है, lynching. क्या इसे रोकने के लिए कोई कानून है? अगर हैं तो फिर भी उससे वो रोकती क्यों नहीं? अभी हाल ही में आपने एक मुद्दा देखा था जो निहंगों ने किया था कि सिंधु बॉर्डर पर एक व्यक्ति की पीट पीट कर हत्या कर दी थी और इसे हेट क्राइम की क्रूरता और नृशंसता का रिकॉर्डेड वीडियो देखने के बाद कानून को पूरी ताकत से कदम उठाने और दोषियों को शीघ्र और सुनिश्चित सज़ा देने की मांग की जा रही है। ठीक है, मुद्दा क्या है समझिए। पंजाब में एक ज़िला है, उसका नाम है तरन तारन। वहाँ का एक गांव के दलित समुदाय के एक मजदूर हैं लखवीर सिंह। उन पर एक पवित्र धर्म ग्रंथ की बेअदबी और उसको अपवित्र करने का आरोप लगाते हुए निहंगों ने कथित तौर पर उसे प्रताड़ित किया और मार डाला। मजदूर की हत्या के बाद उसके अंग भंग शरीर को हत्यारों ने एक पुलिस बैरिकेड से बांध कर लटका दिया। अब राज्य को या स्टेट को या पुलिस को क्या करना चाहिए था जो शुरू में नहीं किया? इन ठगों और बदमाशों को छुपने का अवसर नहीं दिया जाना चाहिए। इन हत्यारों ने जज, ज्यूरी और जल्लाद की भूमिका खुद ही निभाते हुए इस बीभत्स घटना को अंजाम दिया, जो पूरी तरह से भारत के कानून का और विधि का उल्लंघन है। आप कैसे किसी कानून सम्मत राज्य में इतने निरंकुश हो सकते हैं कि आप जिसको भी चाहें उसको मार देंगे? तो राज्य को इन अपराधियों की तत्काल पहचान कर शीघ्र कार्रवाई करनी चाहिए। अगर किसी ने किसी धर्म ग्रंथ का अपमान किया भी था तो उसे कानूनी रूप से सज़ा दिलानी चाहिए थी। इसके लिए कानून में प्रोविज़न है। अब ये lynching वर्ड है जो इंडियन एक्सप्रेस ने इस्तेमाल किया, ज़रा समझिए कि धर्म हो, जाति हो, लिंग हो या जन्म स्थान हो, कई बार भाषा भी, खान पान या या फिर सेक्स पर या फिर राजनीतिक संबद्धता से, जातीयता से या किसी अन्य संबंधित आधार पर भीड़ द्वारा एक प्लानिंग कर हिंसा भड़काने वाले कृत्यों को मॉब lynching कहा जाता है। इसमें एक अनकंट्रोल्ड क्राउड या भीड़ के द्वारा किसी दोषी को उसके किए गए अपराध के लिए कभी-कभी मात्र अफवाहों के आधार पर भी, बिना अपराध किए भी उसे भीड़ के द्वारा तत्काल सजा दी जाती है या उसे पीट पीट कर मार डाला जाता है। इस प्रकार के मामलों से किस प्रकार निपटा जाता है? भारत में आईपीसी के तहत इस प्रकार की घटनाओं के लिए कोई अलग परिभाषा नहीं है। lynching की घटनाओं से आईपीसी की धारा 300 और 302 302 के तहत निपटा जाता है।
आईपीसी की धारा 302 के अनुसार जब कोई भी किसी व्यक्ति की हत्या करता है तो उसे मृत्युदंड या आजीवन कारावास और साथ ही आर्थिक दंड से दंडित किया जाएगा। हत्या करना एक गैर जमानती, संज्ञेय और गैर शमनीय अपराध है। अब इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा समझिए। lynching एक पृथक अपराध होगा तथा ट्रायल कोर्ट अभियुक्तों को दोषी ठहराए जाने पर अधिकतम सजा का प्रावधान कर मॉब lynching करने वाली भीड़ के लिए कड़ा उदाहरण पेश करें। राज्य सरकारें प्रत्येक जिले में मॉब lynching और हिंसा को रोकने के लिए एक सीनियर पुलिस अधिकारी को प्राधिकृत करें या उसे नियुक्त करें। राज्य सरकारें उन जिलों, तहसीलों, गांवों को चिन्हित करें जहां हाल ही में मॉब lynching की घटना हुई है। एक नोडल अधिकारी मॉब lynching से संबंधित जिला स्तर पर समन्वय के मुद्दों को राज्य के डीजीपी के समक्ष प्रस्तुत करेंगे। केंद्र और राज्य सरकारों को रेडियो, टेलीविज़न और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह प्रसारित कराना होगा कि किसी भी प्रकार की मॉब lynching और हिंसा की घटना में शामिल होने पर विधि के अनुसार कठोर दंड दिया जा सकता है। केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकारें भीड़ भाड़ और हिंसा के गंभीर परिणामों के बारे में रेडियो, टेलीविज़न और अन्य मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसका प्रसारण करेंगी या इसको प्रसारित करेंगे, एडवर्टाइज करेंगी कि इसके परिणाम खराब होंगे। राज्य पुलिस द्वारा किए गए उपायों के बावजूद मॉब lynching जैसी घटनाएँ होने पर संबंधित पुलिस स्टेशन तुरंत एफआईआर दर्ज करेगा। राज्य सरकारें मॉब lynching से प्रभावित व्यक्तियों के लिए क्षतिपूर्ति योजना प्रारंभ करेगी। यदि कोई पुलिस अधिकारी या जिला प्रशासन कोई अधिकारी अपने कर्तव्य को पूरा करने में विफल रहता है तो यह जानबूझकर की गई अपराध लापरवाही मानी जाएगी। देखो, समय की भी कुछ मांग है। प्रत्येक बार ऑनर किलिंग या या घृणा अपराध, डायन हत्या या मॉब lynching की घटनाओं के होने पर इन अपराधों से निपटने के लिए विशेष कानून की मांग उठाई जाती है। लेकिन जो फैक्ट है वो ये है कि यह अपराध घटनाओं के अलावा और कुछ नहीं है। तो आईपीसी और सीआरपीसी के तहत मौजूदा प्रावधान ऐसे अपराधों से निपटने के लिए पर्याप्त हैं। मुझे नहीं लगता कि इसके लिए कुछ अलग से प्रोविज़न होने चाहिए। जब होंगे तो उनके तहत निपटा जाएगा, अभी जो हैं तो उनसे निपट सकते हैं, है ना। जैसे पूना वाला वाला मामला हुआ था, पूना वाला वाला मामले में निर्धारित दिशा निर्देशों के साथ हम मॉब lynching से निपटने के लिए पर्याप्त रूप से सक्षम हैं। अब इन अपराधों से निपटने के लिए मौजूदा कानूनों और प्रवर्तन एजेंसियों को अधिक जवाबदेह बनाने की की आवश्यकता है। अब मॉब lynching के लिए कुछ कानून है, जैसे मणिपुर ने कुछ कहा था। मणिपुर ने 2018 में कुछ तार्किक और प्रासंगिक उपबंधों को सम्मिलित करते हुए एक विधेयक पारित किया है, जिसको कानून में जोड़ा है। इसी प्रकार राजस्थान सरकार ने भी अगस्त 2019 में lynching के खिलाफ एक विधेयक पारित किया था। पश्चिम बंगाल सरकार भी मॉब lynching के विरुद्ध कठोर प्रावधानों सहित एक विधेयक पेश कर चुकी है। ठीक है, तो ये मॉब lynching हो या हेट स्पीच हो, वो भी इस दायरे में आती है, है ना। जैसे कि क्या आप जानते हैं कि हेट स्पीच पर संयुक्त राष्ट्र द्वारा एक रणनीति और कार्य योजना जैसा भी कुछ किया गया है। खैर हम लोग इसको बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो किन किन राज्यों ने मॉब lynching के विरुद्ध कानून पारित किए हैं, वो तीन राज्य हैं, आपको याद रखना है, मणिपुर, राजस्थान और पश्चिम बंगाल, ठीक है। और आईपीसी के तहत मॉब lynching के खिलाफ कौन से कानून है, तो आईपीसी 300 और 302 के तहत इसमें काम किया जा सकता है। अगर मेंस के लिए पूछा जाए कि मॉब lynching भारत में एक, एक अक्सर होने वाली घटना बन गई है जो धार्मिक और जातिगत अल्पसंख्यकों को निशाना बनाते हुए नफरत और हिंसा को बढ़ा रही है, इसके कारण कारणों को समझाइए और इससे निपटने के तरीके सुझाइए। तो ये क्वेश्चन आपको टेलीग्राम ग्रुप पर आपको इस क्वेश्चन का आंसर लिख के डालना है जो मैंने आपको समझाया। इसको बस अपने वर्डों में कुछ चीज़ों को जोड़ते हुए, अपनी समझ का इस्तेमाल करते हुए, जितना मैं पहले पढ़ा चुका हूँ उसके हिसाब से आपको इसका आंसर लिखना है। तो ये इंडियन एक्सप्रेस का एक बहुत अच्छी न्यूज़ थी, ठीक है।